तो आज हम बनाने वाले हैं गुड़ और इमली की खट्टी मीठी, ये ड्राई फ्रूट वाली चटनी, जिसे कि कई सारी भेल में, Chaat में यूज़ किया जाता है, दही वड़ा में, dahi bhalla में, और ये आप छः से सात महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमें गर्म पानी लेना है, अच्छा गर्म पानी ले सकते हैं आप। और अब हमें 200 ग्राम के बराबर इमली चाहिए। ये नॉर्मली किसी भी किराने की दुकान पे या डी मार्ट में आपको मिल जाएगी और काफ़ी सस्ती होती है। तीस या पैंतीस रुपये का 200 ग्राम का पैकेट होता है, ये मैं जानकारी के लिए बता रही हूँ। सारी जो इमली थी वो हमें पानी में भिगा देनी है, डुबा देनी है गर्म पानी में। ज़्यादा पानी नहीं लेना है, नॉर्मली एक कप के बराबर पानी लेना है। 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। इसके बाद हम इसे देखेंगे तो ये जो है सारी इमली फूल गई है, गल गई है, मतलब वो ड्राई थी तो अब ये जो है गीली हो गई है, मैश होने लगी है। तो थोड़ा सा इसे मैश करेंगे, इसके बाद अब हम इसे छान लेंगे। तो आप चाहें तो मिक्सर जार में डाल करके इसे अच्छी तरीके से स्मूथ करके छान लें, या फिर इस तरीके से मेरे वाला तरीका भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने तो छन्नी रखी है, उसके नीचे एक बर्तन रखा है और अब हम इसे चम्मच से या हाथ से मैश करते जाएंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए जाएंगे। तो इसमें जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं, सीड हैं, जो भी है, वो नीचे पानी में नहीं जाएगा, जब पल्प हम बना रहे हैं उसमें नहीं जाएगा, ऊपर ही रह जाएगा छन्नी में ही। तो छन्नी ध्यान ये कोशिश करें कि आप थोड़ी मोटी वाली लें, मतलब कि जिसमें जो चाय छानने की छन्नी होती है उस टाइप की नहीं लेनी है, जूस वाली जो छन्नी होती है ना वो ले सकते हैं आप, स्टील की या प्लास्टिक की कोई भी छन्नी ले सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए लगभग मैंने 400 सौ एम एल पानी डाला है यहाँ पर, और इस तरीके से मैं मैश करती गई हूँ। आप चाहें तो बर्तन में ही हाथ से अच्छी तरीके से मैश करके भी छान सकते हैं, ये स्टेप पूरा आप पे डिपेंड करता है। तो इसी तरीके से जो है सारी इमली के पल्प को मैंने निकाल लिया है और अब मैं नहीं निकाल रही हूँ। लगभग ये प्रोसेस जो है मैंने आठ से दस मिनट तक की है। इसके बाद मैंने इतना जो है इसे वेस्ट में डाल दिया है, हटा दिया है इसे। और अब हमारी इमली का जो पल्प है चटनी बनाने के लिए एकदम परफेक्टली रेडी है। और आप देखिए कितना सारा है, ये लगभग आधा लीटर के बराबर है और एकदम थिक पल्प निकली है। थोड़ा सा वाटरी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। बस तो यहाँ पे ये रेडी है। ये इकलौता काम है यहाँ पे मेहनत वाला, और अब हम बिना मेहनत वाला काम करते हैं, मतलब कि झटपट इसे बना लेते हैं। गैस पे एक थिक बॉटम वाली कढ़ाई रखनी है, ध्यान रखें। फिर हम उसमें एक बड़े चम्मच इतना तेल गरम करेंगे और उसमें एक छोटा चम्मच इतना जीरा डालेंगे। जीरे को एकदम लो फ्लेम पे चटकाना है। इसके बाद इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे जो कि ऑप्शनल है। यहाँ पे एक बड़े चम्मच के बराबर मैंने ये चिरौंजी ली है, एक बड़े चम्मच के बराबर सूरजमुखी के बीज लिए हैं, एक से दो बड़े चम्मच के बराबर किशमिश और पाँच से छः काजू ली थी जिन्हें कि कट करके डाल दिया है। आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कौन से ड्राई फ्रूट लेना चाहते हैं। 20 से 25 सेकंड तक लो फ्लेम पे हल्का सा फ्राई किया है, ज़्यादा नहीं करना है। तुरंत ये जो इमली का पल्प हमने रखा हुआ था ये डाल देंगे और इसे बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम अब आप मीडियम या हाई कर सकते हैं, पर ध्यान रखें चलाना आपको कंटिन्यू ही है, चाहे आप कोई सी भी कढ़ाई यूज़ करें। तो यहाँ पर इसे एक बार मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पे बारी आती है मीठे की। तो मैं यहाँ पे आधा कप के बराबर शुगर ले रही हूँ और लगभग 300 ग्राम के बराबर गुड़ ले रही हूँ। यदि आप गुड़ ही गुड़ डालना चाहते हैं तो आधा किलो के बराबर डालें और शक्कर ही शक्कर डालना चाहते हैं तो भी आधा किलो के बराबर डालें और दोनों चीज़ें डालना चाहते हैं तो आधी आधी डाल लें। तो यहाँ पर मैंने दोनों चीज़ों को डाल दिया है, अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी भी मैंने यहाँ पर डाल दिया है। अब हमें इसे मिक्स करना है और कुछ भी नहीं करना है, लो फ्लेम पे छोड़ देना है, हर एक से दो मिनट में चलाते रहना है। और इसमें कुछ मसाले भी डलने वाले हैं अभी, गुड़ को भी हमें मेल्ट करते जाना है और ज़्यादा काम नहीं है। तो यहाँ पे मैं लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ जो कि रेगुलर हम यूज़ करते हैं स्पाइसी वाला, एक चम्मच जितना। आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। एक चौथाई छोटा चम्मच बहुत ही कम डालना है गरम मसाला, ध्यान रखें। एक चम्मच या स्वाद अनुसार हमें डालना है नमक और एक छोटा चम्मच के बराबर ये जो होता है सौंठ का पाउडर, जिसे कि अदरक का पाउडर कहते हैं, ड्राई जिंजर पाउडर, ये डालना है। ये इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया इन्हेंस कर देगा, ध्यान रखें। और गरम मसाला कम से कम डालना है या फिर आप स्किप भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो यहाँ पर सौंफ भी ऐड कर सकते हैं, कहीं कहीं पर सौंफ और खड़ा धनिया भी ऐड किया जाता है, जो स्ट्रीट स्टाइल पे हमें चटनी मिलती है समोसे कचौड़ी के साथ, मैंने नहीं डाली है। मिक्स करते जाना है और कंटिन्यू हमें लगभग 20 से 25 मिनट पकाना है या फिर आप इसे 30 मिनट भी पका सकते हैं। लो फ्लेम पे पकाएं, ध्यान रखें इसे जलाना नहीं है, कंटिन्यू चलाते रहना है, एकदम थिक नहीं करना है। जब ये हमें थोड़ी थोड़ी सी थिक दिखाई देने लगे उस स्टेज तक पकाना है। इसके बाद हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है, क्योंकि ये ठंडी होगी तो भी थिक होगी और जब हम इसे फ्रीज़ में स्टोर करके रखेंगे तो भी ये थोड़ी थिक होती जाती है। और जब हम Chaat या भेल बनाते हैं तो थोड़ी थोड़ी जो है रनिंग कंसिस्टेंसी की चटनी अच्छी लगती है। लगभग 25 मिनट बाद मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे कंटिन्यू मैंने जो है लो फ्लेम पे चलाते रही थी थोड़ी थोड़ी देर। ढक करके इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। जब ये हमारी चटनी ठंडी हो गई है तो देखिए थोड़ी सी थिक हो गई है और इस तरीके की चटनी मेरे हिसाब से परफेक्ट है। आप थोड़ी और भी थिक कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है ये। और इसे ज़्यादा हाई फ्लेम पे कंटिन्यू चलाना नहीं है, जलाना नहीं है, ध्यान रखें, नहीं तो हमारी चटनी का जो फ्लेवर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अब मैंने यहाँ पर ये एक ग्लास का जार लिया है जो कि एकदम साफ़ है, गीला नहीं है। इसे भर करके हम इसे ढक्कन बंद करके इस कंटेनर में स्टोर करके चार से पाँच महीने छः महीने जितना आप रखना चाहें रख सकते हैं। वैसे तो बनाइए और दो तीन महीने के अंदर ख़त्म कर दीजिए, ज़्यादा सही है। सालों रख करके हमें क्या करना है, रेगुलर खाइए। तो इसे स्टोर करने के लिए मैंने रख दिया है और अभी सर्व करने के लिए मैंने अलग से निकाल लिया और ये चटनी हमारी बन करके रेडी है। इस चटनी को मैंने स्पेशली दही वड़े के लिए बनाया था, पर मैं बाकी चीज़ों में भी यूज़ करूँगी। और आपने ये दही वड़े की रेसिपी नहीं देखी है तो जा कर के ज़रूर देखिएगा। Thank you for watching this video. Comment करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी।